नमस्कार, आप सभी लोग देख रहे हैं समय चक्र और मैं हूं आपके साथ पंडित आचार्य मनोज कुमार शुक्ला। रोज की तरह धर्म की चर्चा करता हूं, तो आज फिर नए सिरे से आज के दिन गणेश संकटी चतुर्थी है, तो उसके विषय में आज मैं बताऊंगा। उसका विधि विधान, पूजा कैसे क्या करते हैं, क्यों करते हैं, ये सारी चीज़ें आज मैं आपको बताऊंगा। इस पूजा के दिन पृथ्वी पर वास करते हैं गणेश जी। कृष्ण पिंगला संकटी चतुर्थी और क्या है, पूजा विधान क्या है, ये सब बता रहा हूँ। आज से आषाढ़ महीना शुरू हो रहा है। इसकी कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को गणेश जी के भक्त कृष्ण पिंगला संकटी चतुर्थी के रूप में मनाते हैं और व्रत रखकर गणेश जी की पूजा पाठ करते हैं। यह संकष्टी चतुर्थी संकट गणेश चौथ के नाम से भी जानी जाती है। कृष्ण पिंगला संकष्टी चतुर्थी व्रत कब है, इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, संकष्टी चतुर्थी पर क्या चढ़ाएं आदि जानने के लिए मैं आपको बताता हूं। कृष्ण पिंगला संकष्टी चतुर्थी का महत्व। कृष्ण पिंगला संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश जी की पूजा अर्चना की जाती है। मान्यता है कि इस दिन पूजा कार्य होने की वजह से भगवान गणेश धरती पर ही विराजमान होते हैं और भक्तों के आवाहन पर उनकी पूजा स्वीकार करते हैं। इस दिन भक्तों के प्रसन्न होकर भगवान गणेश सभी मनोकामना पूरी करते हैं और सभी कष्टों से छुटकारा दिलाते हैं। यह भी मान्यता है कि कृष्ण पिंगला संकष्टी चतुर्थी वाले दिन ही भगवान शिव ने गणेश जी के प्रथम पूज्य होने की घोषणा की थी, इसलिए यह पूजा विशेष है। मान्यता है कि इस पूजा से भगवान गणेश साधक को धन, समृद्धि, सौभाग्य, शांति, स्वास्थ्य और खुशी प्रदान करते हैं। इसीलिए खास बात है कृष्ण पिंगला संकष्टी चतुर्थी। कृष्ण पिंगला संकष्टी चतुर्थी की एक वजह से और खास है, कृष्ण पिंगला चतुर्थी बुधवार को पड़ रही है। यह दिन गणेश जी की साप्ताहिक पूजा का भी दिन है, इससे इसका महत्व बढ़ गया है। इस व्रत का फल भी अधिक मिलेगा। इस दिन पूजा पाठ और उपवास से भगवान गणेश जी की कृपा तो प्राप्त ही होगी, बुध ग्रह संबंधी दोष भी दूर होंगे और बुध ग्रह की कृपा से जातक की भाषण कला आदि में निखार आएगा। कृष्ण पिंगला चतुर्थी की पूजा विधि, कैसे पूजा करते हैं उसकी विधि बताता हूँ। आषाढ़ कृष्ण चतुर्थी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान ध्यान पूजा करके और व्रत का संकल्प लें। इसके बाद साफ पीले या लाल रंग के वस्त्र पहने। घर की साफ सफाई कर पूरे घर में गंगा जल छिड़कें। पूजा स्थल पर एक लकड़ी की चौकी पर साफ लाल वस्त्र बिछाकर गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। भगवान गणेश के सामने घी का दिया जलाएं, धूप जलाएं और सिंदूर चढ़ाएं। इसके बाद गणेश जी को फूल, दूर्वा और अन्य पूजन सामग्री चढ़ाएं। भगवान के भोग के लिए मोदक या मोतीचूर के लड्डू और फल जरूर चढ़ाएं। इसके बाद गणेश जी के मंत्रों का जाप करें। गणेश चालीसा का पाठ करें और आरती उतारें। संध्या के समय फिर चंद्रमा को अर्घ दें। व्रत कथा पढ़ें और गलतियों के लिए क्षमा मांगें। इसके बाद फलाहार करें और अगले दिन पंचमी तिथि में व्रत का पारण करें। आइए, ये मैंने धर्म के विषय में आपको बताया। आइए चलते हैं अब दैनिक पंचांग की तरफ। आज 25/6/2024 श्री संवत 2081 साके 1946 चतुर्थी तिथि रात में बारह बज के चौवालीस मिनट तक रहेगी। नक्षत्र श्रवण दिन में चार बज के इकतीस मिनट तक रहेगी। करण बव तत्पश्चात बालव मास आषाढ़ रहेगा। कृष्ण पक्ष वैधृत योग दिन में ग्यारह बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। आज वार की बात करें तो मंगलवार का दिन है। चंद्रमा मकर राशि पे स्थित है। रात्र में तीन बज के तिरपन मिनट के बाद चंद्रमा कुंभ राशि पर आएगा। अभिजित मुहूर्त ग्यारह बज के पचपन मिनट एएम से बारह बज के इक्यावन मिनट पीएम तक रहेगा। राहु काल शाम तीन बज के तिरपन मिनट से शाम पाँच बज के सैंतीस मिनट तक रहेगा। दिशा शूल की यदि बात करूं तो आज उत्तर दिशा में दिशा शूल है। आज के दिन उत्तर दिशा की यात्रा करना वर्जित है। आइए चलते हैं दैनिक राशि की तरफ। सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि वाले आपके लिए आज का दिन बढ़िया रहेगा। पारिवारिक जिम्मेदारियों को समझेंगे। काम के सिलसिले में भी आप खूब मेहनत करेंगे, जिससे अच्छे नतीजे आपको मिलेंगे। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन प्रेम से भरपूर रहेगा, लेकिन किसी बात को लेकर जीवन साथी गुस्सा जाहिर कर सकता है। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों के लिए आज का दिनमान अच्छा रहेगा। उपाय की यदि बात करूं तो सुंदर कांड का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं वृष राशि की तरफ। तो वृष राशि का स्वामी शुक्र है। आज का दिन आपके लिए व्यस्तता से भरा रहेगा। आप कहीं घूमने निकल सकते हैं और किसी मंदिर के दर्शन करने का सौभाग्य मिल सकता है। गृहस्थ जीवन खुशनुमा रहेगा, रिश्ते में प्यार रहेगा, सेहत भी मजबूत रहेगी। प्रेमी जीवन बिता रहे लोगों को कुछ दिक्कत उठानी पड़ सकती है। काम के सिलसिले में आपके लिए आपका दिन बढ़िया रहेगा। उपाय की बात करूं तो एक चावल, आटा, आलू, सफ़ेद नमक, कुछ पैसा मिलाकर सफ़ेद दाल आदि रखकर सीधा किसी ब्राह्मण को दान करें तो आज का दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं मिथुन राशि की तरफ। आज का दिन आपके लिए सामान्य रूप से फलदायक रहेगा। मानसिक रूप से चिंता ग्रस्त रहेंगे, जिनका असर आपके सेहत पर पड़ सकता है और कामों में भी थोड़ा विलंब हो सकता है। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन तनावपूर्ण रहेगा, लेकिन जीवन साथी अपनी ओर से कोशिश करेगा कि आपको खुश रख सके। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों के लिए आज का दिनमान बहुत अच्छा रहेगा। उपाय की यदि बात करें तो जल में हरी दूब पीस करके शिवलिंग पर जल चढ़ाने से आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं कर्क राशि की तरफ। तो कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा होता है। आज का दिन आपके लिए सामान्य रूप से फलदायक रहेगा। आप मानसिक रूप से मजबूत रहेंगे, जिससे कामों में सफलता मिलेगी। व्यापार तेजी से बढ़ेगा। काम में सिलसिले में बेहद अच्छे नतीजे मिलेंगे। इनकम आपकी बढ़ेगी। हल्के फुल्के खर्चे रहेंगे। गृहस्थ जीवन में सामंजस्यपूर्ण रहेगा। प्रेम जीवन रोमांस रहेगा। अर्थात उपाय की यदि बात करें तो शिव तांडव स्तोत्र का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका जीवन शुभ होगा।
आइए बात करते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि का स्वामी सूर्य है, तो सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। आप थोड़े खर्चों से परेशान हो सकते हैं, लेकिन इनकम अच्छी होने से ज़्यादा बड़ी दिक्कत नहीं होगी। काम के सिलसिले में बेहद अच्छे नतीजे मिलेंगे। आप अपने काम को एंजॉय करेंगे। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन तनाव की छाया में गुजर सकता है। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों को भी आज कुछ दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। उपाय की यदि बात करूं तो भगवान सूर्य को अगर लाल रोली डालकर जल चढ़ाएं तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं कन्या राशि की तरफ। आपके लिए आज का दिन मध्यम रूप से फलदायक रहेगी, क्योंकि दोपहर तक आपकी स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन उसके बाद आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है और आप किसी बात को लेकर चिंताग्रस्त हो सकते हैं। काम के सिलसिले में दिनमान अच्छा रहेगा। बुद्धि का इस्तेमाल करके काम मनवाने में सफल रहेंगे। गृहस्थ जीवन में तनाव दिखेगा। प्रेम जीवन साझेदारी से आगे बढ़ेगा। रिश्ते में एक दूसरे के प्रति जिम्मेदारी बढ़ेगी। उपाय की यदि बात करूं तो गणेश जी का एक माला मंत्र ओम गंग गणपतये नमः की जाप करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं तुला राशि की तरफ। तो तुला राशि का स्वामी शुक्र होता है। आज का दिन मान आपके लिए अच्छा रहेगा। इनकम में बढ़ोतरी होगी, खर्चों में कमी आएगी, भाग्य का सहारा मिलेगा। जिस काम को जल्दी से जल्दी सफल हो जाएंगे। पारिवारिक जीवन खुशनुमा रहेगा। शादीशुदा लोगों के गृहस्थ जीवन में थोड़ा तनाव रहेगा, लेकिन प्रेम जीवन बिता रहे लोगों के लिए आज के दिन खुलकर एंजॉय करना होगा। उपाय की यदि बात करें तो जल में शक्कर डालकर शिवलिंग पर चढ़ाएं तो आपका दिन शुभ होगा। आइए बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल होता है। आपके लिए आज का दिन सामान्य रूप से फलदायक रहेगा। आप अपने काम पर पूरा ध्यान देंगे, जिससे आपके अधिकारी आपसे खुश रहेंगे। गृहस्थ जीवन में भी प्यार और रोमांस रहेगा। रिश्ते में आकर्षण रहेगा। प्रेम जीवन का तनाव के बावजूद कुछ अच्छे फलों का साक्षी बनेगा। आप अपने प्रिय को अपने दिल की बातें खुलकर बताएंगे। सेहत अच्छी रहेगी। बस खान पान पर विशेष ध्यान दें। उपाय की यदि बात करें तो हनुमान चालीसा का 11 पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए बात करते हैं धनुराशि की। तो धनुराशि का स्वामी गुरु है। आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और आप लंबी ट्रैवलिंग की तैयारी कर रहे हैं। जायदाद से संबंधित कोई बात घर में चल सकती है। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन थोड़ा तनावपूर्ण रहेगा। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों के लिए दिनमान अच्छा रहेगा। काम के सिलसिले में आप मजबूत रहेंगे और अच्छा काम करेंगे। उपाय की यदि बात करें तो गाय को गुड़ चना हल्दी खिलाकर घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं मकर राशि की तरफ। तो मकर राशि का स्वामी शनि होता है। आज का दिन आपके लिए काफ़ी साझेदारी से चलने वाला है दिन होगा। मानसिक चिंताएं बढ़ेंगी, वे वजह के खर्च भी आपको परेशान करेंगे, इसीलिए कुशल और वित्त प्रबंधन पर ध्यान दें। काम की सिलसिले में दिनमान समान रहेगा। नौकरी बदलने के योग बनेंगे। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन अच्छा चलेगा। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों को भी सुखद समाचार मिलेंगे। उपाय की यदि बात करें तो रुद्राष्टकम का पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए बात करते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि का स्वामी शनि है। आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने काम को एंजॉय करेंगे, जिससे कम से संबंधित आपको फल मिलेगा और आपकी इनकम बढ़ेगी। गृहस्थ जीवन बेकार है। लोगों को आज अपने रिश्ते में आनंद आएगा। अपने जीवन साथी से मन की बात कहेंगे। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों के लिए दिन मान बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने प्रिय को खुश रखने में कोई कसर बाकी नहीं रखेंगे। उपाय की यदि बात करें तो हनुमान चालीसा का 11 बार पाठ करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। आइए चलते हैं मीन राशि की तरफ। तो मीन राशि का स्वामी गुरु है। आज के दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। अपनी वृद्धि का इस्तेमाल करके कई कामों को सफल बनाएंगे। इनकम में बढ़ोतरी होगी, सेहत मजबूत रहेगी। काम के सिलसिले में थोड़ा उतार चढ़ाव आ सकता है। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन तनाव से अब कुछ हद तक बाहर आ जाएगा। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों के लिए दिन मान बहुत अच्छा रहेगा। आपकी शादी की बात चल सकती है। उपाय की यदि बात करें तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का एक माला जाप करके यदि घर से बाहर निकलें तो आपका दिन शुभ होगा। तो आज मैंने आपको धर्म चर्चा के विषय में बताया और पंचांग के विषय में बताया, इसी के साथ आज के दैनिक राशि के विषय में बताया। तो एक बार भगवान का ध्यान हो जाए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आप सभी लोगों के बीच में मनोज कुमार शुक्ला Prime tv के सभी दर्शकों को पंडित आचार्य मनोज कुमार शुक्ला का हार्दिक नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime tv, सच साहस सरोकार।